नमस्कार, आप सभी का बेहद स्वागत है C I E T N C R T के लाइव फोन इन इंटरैक्टिव कार्यक्रम में। मैं हूं तन्वी खुराना। कक्षा 9 के सभी छात्र हमें देख रहे हैं ई विद्या चैनल नंबर 9 पर। सामाजिक विज्ञान के इस कार्यक्रम में हम लेकर आए हैं आप सभी के लिए आज का विषय जो कि है Democracy, जिसे हम लोकतंत्र के नाम से भी जानते हैं। और हम सभी जानते हैं कि हमारा भारत एक लोकतंत्र है और लोकतंत्र के बारे में बहुत कुछ है जानने के लिए, समझने के लिए, और इसी के लिए आज हम ये कार्यक्रम आप सभी के लिए लेकर आए हैं। अगर आपके पास कोई सवाल है, कुछ पूछना चाहते हैं तो आप हमें फ़ोन कीजिए। नंबर है 8800440559। अगर ईमेल के माध्यम से अपने सवाल हम तक पहुंचाना चाहें तो ईमेल आईडी होगा D T H dot class nine at the rate C I E T dot N I C dot I N. हमारे साथ एक मेहमान मौजूद हैं जिन्हें बेहद खुशी होगी आपके सभी सवालों का जवाब देकर। आइए आपका परिचय करवाना चाहेंगे डॉक्टर सुभाष सिंह से। स्वागत है सर आपका।
नमस्कार। हम्म, हम्म।
नमस्कार सर हैं assistant professor, department of education and social sciences, NCERT New Delhi से। और इससे पहले कि हम ये बातचीत शुरू करें, हम आपको एक जानकारी देना चाहेंगे। We are extremely proud of the fact that India assumed G twenty presidency and would convene the G twenty leaders summit for the first time in the country this year, that is 2023. A nation deeply committed to democracy and multilateralism, India's G20 presidency would be a watershed moment in her history, as it seeks to play an important role by finding global pragmatic solutions for the well-being of all, and in doing so, manifest its true spirit of Vasudhaiva Kutumbakam, or should I say the world is one family. Vasudhaiva Kutumbakam also translates to one earth, one family, one future, and that is exactly the theme of this year's India's G20 presidency. तो चलिए समझते हैं आज इस पाठ को, Democracy यानी लोकतंत्र को। सबसे पहले हम सर से इस शब्द का अर्थ जानना चाहेंगे। सर, Democracy, Democracy का मतलब क्या होता है? हम और हमारे नवी कक्षा के सभी बच्चे Democracy से क्या समझते हैं?
ओके। लोकतंत्र का, Democracy का हमारे जीवन में बहुत ही महत्वपूर्ण योगदान है, इम्पोर्टेंट रोल है, क्योंकि Democracy लोकतंत्र, लोगों का तंत्र यानी जनता का शासन। हम इसको अपने व्यवहारिक जीवन में भी हम इसको देख सकते हैं कि कैसे हम अपनी फैमिली से लेके सोसाइटी तक, राष्ट्र तक, नेशन तक हम उसका उपयोग करते हैं, कैसे महत्वपूर्ण है Democracy हमारे लिए। फैमिली में अगर हम अपनी फैमिली में, अपने परिवार में हम अपनी बात अच्छी तरीके से रख सकते हैं तो वहाँ Democracy है।
जैसे अभी मैं कल बात कर रहा था अपनी फ्रेंड से, उन्होंने बताया कि मेरे फादर को शुगर है और हम लोगों के लिए जो है मिठाई खाना मना है।
जी।
तो इस परिवार को, इस माहौल को हम Democracy नहीं कह सकते, क्योंकि वहाँ डिक्टेटरशिप है, वहाँ नॉन डेमोक्रेटिक माहौल है। क्लास में अगर हम पढ़ा रहे हैं और कोई भी छात्र, कोई भी स्टूडेंट्स अगर अपनी बात नहीं रख सकता, अपने क्वेश्चन नहीं रख सकता, उसको बात को दबाया जाता है, तो ये नॉन डेमोक्रेटिक है, अलोकतांत्रिक प्रशासन है। तो इसलिए Democracy का हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण स्थान है, हम उसके बिना नहीं रह सकते। हमको अधिकार चाहिए, हमको Democracy जरूरत है, हमको अपनी बात कहनी है, हमको अपना मत रखना है, तो हम Democracy के बिना कुछ नहीं कर सकते। मतलब जीवन के विभिन्न पहलू स्टार्टिंग से ले लेकर लास्ट तक, अंत तक जो है Democracy हमारे लिए बहुत महत्वपूर्ण है।
जी। तो अ, सर क्या आप ये कह सकते हैं कि जब हमें अपना एक लीडर चुनना होता है, लोगों को अपने देश का एक लीडर चुनना होता है, तो क्या उसका माध्यम सिर्फ एक Democracy ही हो सकता है या कोई और माध्यम भी हो सकता है?
हम्म
क्या कुछ उदाहरण दे सकते हैं इससे जुड़ा हुआ?
यस, Democracy का जो मेन फीचर्स है वो Democracy चार पिलर पर टिकी हुई है, फोर पिलर्स पर।
जी।
First one, free and fair elections.
Hmm.
Second, the elected leaders by the peoples. Third, rule of law. जहां हम अपनी बात कह सकते हैं, जहां हम अपने अधिकारों की मांग कर सकते हैं, वहां Democracy है। क्योंकि अगर हम अपने लीडर को खुद नहीं चुनेंगे, जैसे मोनार्की में होता, राजतंत्र में होता है, वहां जो लीडर है, जो जनता, जो शासक है, वो जनता द्वारा चुनाव नहीं हो सक होता, वो वंशानुगत चलता है, एक परिवारवाद चलता है। जैसे हम सऊदी अरब में देख सकते हैं, वहाँ जनता अपने राजा को नहीं चुनती है, अपने नेता को नहीं चुनती। लेकिन प्रजातंत्र में हम अपनी पसंद का नेता चुन सकते हैं, क्योंकि वो हमारे अधिकारों के लिए लड़ेगा, हमारी बात को सुनेगा। तो ये कहना कि हम किसी और व्यवस्था में अपने राजा को चुन सकते हैं, अपने नेता को चुन सकते हैं, ये गलत है। सिर्फ प्रजातंत्र ही एक ऐसी व्यवस्था है जिसमें हम अपने नेता को चुन सकते हैं। देखिए, जैसे भारत 1947 में इंडिपेंडेंट हुआ, सेम टाइम पाकिस्तान। आज भारत और पाकिस्तान का कंपैरिजन कीजिए, Pakistan became a failed states, but India is developing country. हमने चंद्रयान सक्सेस किया, हमारी इकोनॉमी आज कहां से कहां पहुंच गई है।
जी।
India is largest democracy in the world due to democracy.
right.
इसलिए Democracy के बिना, प्रजातंत्र के बिना हम अपने नेता को नहीं चुन सकते।
जी। सर, आपने यहाँ हमें चार फीचर्स बताए Democracy के।
हम्म
एक था one person one vote and one value, free and fair elections, और आपने बताया major decisions by the elected leaders, और साथ ही साथ rule of law and respect for rights.
hmm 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 हम्म हम्म hmm hmm हम्म।
तो इनमें से कोई एक फीचर क्या हम कह सकते हैं कि सबसे खास फीचर है Democracy का?
मीन्स जो सबसे खास है elected leader.
जी।
Democracy is a form of government in which leader elected by the peoples. See example Pakistan. In Pakistan the General Pervez Musharraf the through democratic governments and elected and declared as a chief of government.
Ji.
Later he changed his position and declared himself as a president in 2002. Referendum was based on malpractice. The human rights commissions and other activists. <coughs> पानी ले सकता हूँ, हाँ।
जी, जी। जैसे कि sir major decision by elected leaders का हमें उदाहरण दे रहे हैं, पाकिस्तान का उदाहरण हमारे सामने है और साथ ही साथ हमारे सामने अ, हिंदुस्तान का भी उदाहरण है, जहाँ हमने चंद्रयान थ्री का मिशन अभी हाल ही में सक्सेसफुल होते देखा, पूरे देश ने नहीं पूरे अ, विश्व ने देखा। और इसी के साथ फ्री और फेयर इलेक्शंस, जैसा कि सर ने बताया, एक इल-, जो एसेंशियल फीचर है Democracy का, अ, वो बेस्ट है। तो सर थोड़ी सी जानकारी इसके बारे में और देना चाहेंगे?
परवेज मुशर्रफ ने जो नवाज शरीफ की जो सरकार थी उसको अपदस्थ किया और वहाँ मिलिट्री रूल इम्पोज किया।
जी। हम्म। जी।
इससे क्या हुआ कि क्या लोगों को वहाँ अपना नेता चुनने का अधिकार मिला? नहीं, क्योंकि चुनी हुई सरकार को उन्होंने जो अपदस्थ किया और अपने आप को मिलिट्री रूल करके वहाँ अपने आप को लीडर डिक्लेयर कर दिया एज ए हेड।
हम्म।
ये Democracy में नहीं होता है, क्योंकि यदि जनता को अपने नेता को चुनने का अधिकार नहीं होगा तो वो अपनी बात कैसे रख पाएँगे, उनके ह्यूमन राइट्स सुरक्षित नहीं होंगे। For instance Arab Springs, Arab Spring में हम देखें ट्यूनीशिया में बेन अली का शासन था, एक लंबे समय तक ट्यूनीशिया में बेन अली का शासन चला। लोग वहाँ अनएम्प्लॉयमेंट, करप्शंस मास लेवल पर था। वहाँ के एक नागरिक मोहम्मद बुआजी ने आत्महत्या, आत्मदाह किया सरकार के खिलाफ। उसके बाद अगर हम देखें, उसके बाद देखें हम हुस्नी मुबारक, हुस्नी मुबारक का जो रिजीम था इजिप्ट में एक लंबे समय तक चला, लोगों के अधिकार सुरक्षित नहीं थे वहाँ, लोग अपनी मांगों को पूरे नहीं कर पा रहे थे, इसलिए अरब स्प्रिंग वहाँ हुआ। मोहम्मद गद्दाफी, कर्नल मोहम्मद गद्दाफी जो एक डिक्टेटरशिप थे, उन्होंने लोगों की मांगों को नहीं माना, उनके ह्यूमन राइट सुरक्षित नहीं थे, फ्रीडम ऑफ स्पीच नहीं थी, इसलिए जनता ने विद्रोह किया और वहाँ अरब स्प्रिंग कहलाया इसको। हम्म।
जी। सर, क्या हम अ, चाइना का भी एक उदाहरण देख सकते हैं?
क्योंकि चाइना का उदाहरण नहीं, चाइना एक इलेक्शन तो है लेकिन वहाँ वन पार्टी सिस्टम है, लोगों के पास में चॉइस नहीं है मल्टी पार्टी सिस्टम की।
जी। हुँ।
वहाँ जो रिप्रेजेंटेटिव होते हैं they declare by communist party, so there is no choice, that is why we can not say ये फुल फ्लेज Democracy है।
हुँ। जी।
हम्म
तो चाइना के बारे में अ, भी हम एग्ज़ाम्पल देख सकते हैं।
हम्म
अ, सर क्या मेक्सिको का एग्ज़ एग्ज़ाम्पल आप यहाँ पर देना चाहेंगे?
मेक्सिको वहाँ एक पार्टी है पीआरआई।
जी। हुँ।
पीआरआई जो है पॉपुलर है वहाँ सारी प्रैक्टिस को यूज करने के लिए, जैसे अब <clears throat> पीआरआई पॉपुलर है अपनी मतलब बैड प्रैक्टिस को करने के लिए, वो जो भी अपोजिशन होते हैं, अपोजिट लीडर होते हैं, उनको डिस्टर्ब करना, जो वहाँ उनके खिलाफ रैली होती है उसको डिस्टर्ब करना, तो ऐसी सारी तकनीकों को यूज करके वहाँ जो टीचर्स हैं, ऑफिस एम्प्लॉय हैं, they are member of PRI, और वो उनसे अप्रोच करते हैं कि वो पीआरआई को वोट करें।
जी। हुँ। हुँ।
तो हम नहीं बोल सकते कि वहाँ का जो इलेक्शन है फ्री एंड फेयर इलेक्शन है, क्योंकि सिंस जो है पीआरआई वहाँ कभी भी इलेक्शन नहीं आया। हम्म हम्म
आज तक 2000 से लेकर आज तक क्या पीआरआई कभी भी इलेक्शन नहीं हारा?
हम्म
अच्छा। सर अ, हर चीज़ के कुछ प्रोज़ एंड कॉन्स भी होते हैं, हर पार्टी के, हर Democracy हो चाहे डिक्टेटरशिप हो, तो क्या Democracy के कुछ एडवांटेजेस या डिसएडवांटेजेस अ, बच्चों को बत, बताना चाहेंगे आप?
हम डिसएडवांटेज की बात करें तो Democracy के जो आरोप लगाए जाते हैं, डिसएडवांटेज होते हैं उसमें, उसमें कहते हैं कि जो सरकार है वो बदलती रहती है, नेता जो है वो अपने लिए काम करते हैं, भ्रष्टाचार में, करप्शन में लिप्त रहते हैं वो।
जी।
दूसरा, वहाँ कोई एथिक्स नहीं होता है। अपनी सरकार को बनाने के लिए जो पॉलिटिकल पार्टी हैं वो सारे काम करते हैं, लेकिन डेस्पाइट दीज डिसएडवांटेज Democracy दुनिया में सबसे महत्वपूर्ण शासन है, शासन व्यवस्था है, जिसमें हम अपने अधिकारों की मांग कर सकते हैं, जिसमें हम अपने नेता को चुन सकते हैं, जिसमें हमारे अधिकार सुरक्षित रहते हैं। तो हम despite disadvantage, these advantage, we can say democracy is best condition, best form of condition in the world.
जी।
जैसे चाइना की हम बात करें, चाइना में 1958 से 1968 में अकाल पड़ा, दुनिया का ये सबसे बड़ा अकाल था।
हम्म।
लेकिन उस समय भारत में जो कंडीशन थी, भारत में इकोनॉमिक कंडीशन इतना स्ट्रोंग नहीं था, लेकिन भारत में इस तरह का कोई अकाल नहीं पड़ा, क्योंकि भारत में Democracy थी। लोगों ने अपनी, लोगों ने अपनी बात रखी और जो नेता थे उन्होंने अपनी जनता के लिए काम किया, जो चाइना की सरकार ने नहीं किया।
जी। जी।
हम्म। जो इकोनॉमिस्ट, जो वहाँ के अर्थशास्त्री हैं, उन्होंने कहा कि चाइना में अकाल इसलिए पड़ा क्योंकि वहाँ की सरकार ने अपनी जनता के लिए नहीं सोचा, जबकि भारत में जो भारत के नेता थे उन्होंने अपनी जनता के बारे में सोचा और उनके लिए नीतियाँ बनाई, पॉलिसी बनाई, जो एक बेसिक डिफरेंस था।
जी। और सर कुछ अ, हम स्लाइड्स में बहुत सारी इन्फॉर्मेशन है, क्या आप इसे थोड़ा-थोड़ा एक्सप्लेन करना चाहेंगे दर्शकों को?
अगर हम बात करें जो Democracy का जो अदर फीचर्स है, rule of law.
Ji.
Rule of law, अगर किसी भी देश में कानून का शासन नहीं होगा, जैसे हम बात करेंगे म्यांमार की, म्यांमार एक ऐसा कंट्री है जहाँ मिलिट्री रूल है।
जी। हम्म। हम्म।
वहाँ जनता की जो चुनी हुई सरकार थी, आंग सान सू की सरकार थी, उसको अपदस्थ किया गया, वो हटाया गया उसको, और वहाँ मिलिट्री रूल किया।
जी।
तो कानून, क्योंकि इलेक्शन वहाँ फ्री एंड फेयर थे, लेकिन मिलिट्री शासन इंप्लीमेंट होने के बाद वहाँ जनता के लिए सारे जो ऑप्शन थे वो बंद हो गए। वहाँ मिलिट्री शासन, जनता अपनी बात, नागरिक अपनी बात नहीं कह सकते थे, अपने अधिकार नहीं मांग सकते थे।
हम्म।
इसलिए अगर हम बात करें यहाँ सऊदी अरब की, तो सऊदी अरब एक मोनार्क है, एक राजतंत्र है।
हम्म।
वहाँ के जो नेता हैं, वहाँ के जो राजा हैं, वो जनता द्वारा चुने नहीं जाते, वो पीढ़ी दर पीढ़ी आते हैं, परिवार से आते हैं। इसलिए जनता के लिए वहाँ शासन बहुत कम, मतलब जनता के लिए ऑप्शन बहुत कम है, वहाँ चॉइस नहीं है। अभी टिल 2015 तक वहाँ महिलाओं को, को अधिकार नहीं था, वोट डालने का अधिकार नहीं था। ये एक बड़े ही हैरतअंगेज बात है कि हम ट्वेंटी फर्स्ट सेंचुरी में जी रहे हैं, लेकिन 2015 में सऊदी अरब अपने नागरिकों के लिए वोट देने का अधिकार करता है। तो ये बहुत अजीब बात है। इसलिए Democracy अच्छा कोई भी शासन व्यवस्था नहीं हो सकती।
जी। सर, अ, क्या हम कह सकते हैं कि people can achieve their fundamental rights at their best in only democracy rather than in any other form of the government? Is it true? What's your opinion on that?
Yes ma'am, democracy एक ऐसा माध्यम है जिसमें व्यक्ति अपने अधिकारों की मांग कर सकता है।
कोई भी ऐसी गवर्नमेंट नहीं है जिसमें व्यक्ति अपने अधिकारों की मांग करे।
हम्म।
फिर मैं वही अरब स्प्रिंग का बात करूंगा।
जी।
अरब स्प्रिंग एक अरब देशों में जो वहाँ तानाशाही शासन था उसके खिलाफ वहाँ लोगों ने आवाज़ उठाई, क्योंकि उनके अधिकार सुरक्षित नहीं थे, उनके बेसिक फंडामेंटल राइट सुरक्षित नहीं थे। इसलिए लंबे समय तक वहाँ इलेक्टेड गवर्नमेंट नहीं थी, वहाँ के जो नेता थे वो चुने हुए नहीं थे, अपनी मनमानी के तरीके से काम कर रहे थे, लोगों की बात नहीं मान रहे थे। क्योंकि अगर सरकार जनता के द्वारा चुनी गई, as democracy is a form of government in which leader elected by the peoples, एक ऐसी सरकार जो जनता चुनती है तो उसमें जो इलेक्टेड लीडर होते हैं वो जनता के अधिकारों की सुनते हैं, उनकी मांगों को सुनते हैं। इसलिए हम कह सकते हैं कि जन जनतंत्र में ही, Democracy में ही नागरिकों के अधिकार सुरक्षित हैं और किसी व्यवस्था में नहीं है।
जी सर, अ, अभी हम एडवांटेजेस और डिसएडवांटेजेस के बारे में बात कर रहे थे। आपने हमें एडवांटेजेस की थोड़ी सी जानकारी दी, क्या आप हमें डिसएडवांटेजेस भी बताना चाहेंगे Democracy के?
डिसएडवांटेज, जैसे मैंने अभी पहले हमने चर्चा की थी कि Democracy में आरोप लगाए जाते हैं कि जो नेता होते हैं, जो इलेक्टेड लीडर होते हैं, वो सिर्फ अपने लिए काम करते हैं।
जी।
वो कहते तो हैं जनता के लिए काम करेंगे, लेकिन अपने लिए काम करते हैं। वो सारी प्रैक्टिस यूज करते हैं सरकार बनाने के लिए। जितनी पॉलिटिकल पार्टी होती हैं वो बहुमत बनाने के लिए सारी ही गलत नीतियों को, गलत तरीकों को इस्तेमाल करती हैं। सरकार बार बार बदलती रहती हैं, जिससे जो देश की जो व्यवस्था है, देश का जो विकास है, उसमें बाधा पहुंचती है। लोग जो एक जो विकास की जो कार्य होते हैं, विकास नीतियां होती हैं, डेवलपमेंट रुक जाता है। ये ये सारे जो है आरोप लगाए जाते हैं। लेकिन फिर भी हम बार बार हम यही कहेंगे कि सारी कमियों के बाद, डिसएडवांटेज के बाद, जनतंत्र एक बेहतर शासन व्यवस्था है जिसमें लोग अपने नेता को चुनते हैं, लोग अपने अधिकारों की मांग करते हैं, उनके अधिकार सुरक्षित रहते हैं। अगर हम देखें, भारत की बात करेंगे हम जो है, भारत में क्यों भारत एक आज विकसित राष्ट्र की तरफ, विकसित राष्ट्र बन गया है। पहले भारत को हम थर्ड दुनिया, थर्ड वर्ल्ड की बात करते थे, तीसरी दुनिया की बात करते थे, लेकिन आज भारत पहली दुनिया का है। आज पूरा दुनिया भारत की तरफ देख रही है। क्यों? क्योंकि भारत में since independence and till now जो प्रजातंत्र है वो बना रहा है, कभी भी मिलिट्री रूल नहीं आया है। और जो देश के नेता हैं वो जनता के लिए काम करते हैं।
भारत आज पूरी दुनिया में सबसे बेहतर प्रजातंत्र के रूप में उभरा है। सारे जो देश हैं वो भारत के मॉडल को एडॉप्ट कर रहे हैं। आज चंद्रयान थ्री ये भारत के लिए एक भारी सफलता है, एक बड़ी सफलता है। ये किसके, किस कारण हो पाया? आज प्रजातंत्र के कारण।
जी।
हमारी शिक्षा व्यवस्था इतनी अच्छी है कि यहाँ हर व्यक्ति को शिक्षा पाने का अधिकार है। हम सिंस 1947 एंड टिल नाउ हमारी जो सरकारें हैं वो अपने नागरिकों की बेहतरी के लिए काम कर रही हैं, देश के विकास के लिए काम कर रही हैं, जनता के लिए काम कर रही हैं। तो ये जो उधर पाकिस्तान देखिए आप, पाकिस्तान क्या है? आज पाकिस्तान भुखमरी की कगार में है, करप्शन है, क्योंकि पाकिस्तान प्रजातंत्र का मॉडल फॉलो नहीं कर रहा है, Democracy का मॉडल फॉलो नहीं कर रहा है, वो रिलीजियस मॉडल फॉलो कर रहा है। तो इसलिए प्रजातंत्र एक ऐसी व्यवस्था है जो किसी भी देश को वो विकसित राष्ट्र बना सकती है।
बिल्कुल। सर, Democracy के बारे में बहुत कुछ है जान के जानने के लिए। क्या आप हमें भूटान के बारे में बताना चाहेंगे कि किस तरह की सरकार है भूटान में? बहुत सारे एग्जाम्पल्स हैं, चाहे आपने China, Pakistan, Saudi Arabia, Myanmar, बहुत सारे एग्जाम्पल्स आपने हमें दिए। तो भारत के सामने अगर हम बात करें तो ये अलग-अलग सरकारें हैं, अलग-अलग तरीके से काम करती हैं और Democracy के जैसे आपने बताया बहुत सारे फ़ायदे हैं, इसमें कोई भी शक नहीं है। और जो फंडामेंटल राइट्स हैं पूरे लोगों के, वो सबसे ज़्यादा सेटिस्फाई हो सकते हैं सिर्फ और सिर्फ Democracy में। सर, आप क्या इस कार्यक्रम को कंक्लूड करना चाहेंगे? हमारे पास बहुत ज़्यादा समय नहीं है। एक छोटा सा संदेश बच्चों के लिए।
हाँ हाँ। आ, मैं सभी स्टूडेंट्स को ये मैसेज देना चाहूँगा इस प्रोग्राम, Democracy एक ऐसी व्यवस्था है जिसके बिना हम जीवन में नहीं रह सकते, जीवन का स्टार्टिंग से लास्ट तक। अगर हम परिवार की बात करें, सोसाइटी की बात करें, देश की बात करें, तो प्रजातंत्र ही एक ऐसी व्यवस्था है जहां हम अपने अधिकार, अपनी मांगों को, अपने विचारों को बड़े अच्छे से रख सकते हैं। कोई भी राष्ट्र यदि Democracy को नहीं मानेगा वो विकसित राष्ट्र नहीं बन सकता। डिक्टेटरशिप कभी भी अपने नारी नागरिकों के लिए, अपने शासन व्यवस्था के लिए अच्छी नहीं हो सकती। इसलिए कोई भी राष्ट्र यदि विकास चाहता है तो उसको अपना Democracy मॉडल एडॉप्ट करना ही पड़ेगा। आज पूरी दुनिया में जो राजतंत्र हैं वो भी भारत की तरफ देख रहे हैं, भारत के मॉडल को देख रहे हैं कि कैसे एक राष्ट्र 1947 में इंडिपेंडेंट हुआ, आज पूरी दुनिया में एक विकसित राष्ट्र की श्रेणी में जाके खड़ा हुआ हो गया है।
बिल्कुल, बिल्कुल। सर बेहद धन्यवाद आज हमारे साथ यहाँ जुड़ने के लिए। इस कार्यक्रम में हमने चर्चा की लोकतंत्र पर यानी कि Democracy पर, और आपका संदेश मुझे लगता है सभी बच्चों तक पहुँच गया है और वो और जानना चाहेंगे भारत के बारे में, Democracy के बारे में, और भी कौन-कौन से देश हैं जो Democracy की जो गवर्नमेंट है उसको फॉलो करते हैं। सर बेहद धन्यवाद एक बार फिर से।
हाँ, थैंक यू, नमस्कार।
नमस्कार। धन्यवाद सभी दर्शकों का भी हमारे साथ यहाँ जुड़ने के लिए। उम्मीद करते हैं आपको ये डिस्कशन, ये बातचीत पसंद आई होगी और इसी तरह हमारे पास आप सभी के लिए बहुत सारे कार्यक्रम हैं। अगला कार्यक्रम है मैथ्स का, कक्षा 9 के सभी बच्चों के लिए, और जिस विषय पर बातचीत होगी वो है हर-, हरबंस पजल्स। हरबंस पजल्स बहुत ही इंटरेस्टिंग है, आप इतने सॉल्व करेंगे तो आपको बहुत क्रिएटिव भी लगेंगे। तो ई विद्या चैनल्स देखना बिल्कुल मत भूलिएगा। थोड़ी देर में हम फिर से हाजिर होंगे। और जाने से पहले एक जानकारी देना चाहेंगे एनसीईआरटी की किताबों के बारे में। अगर किसी भी कारणवश आपने, अ, नहीं खरीदी हैं तो हम बताना चाहेंगे अब ये पूरे भारत में उपलब्ध है नए एकेडमिक सेशन 2023-2024 के लिए। आप चाहें तो इनका डायरेक्टली सेल्स काउंटर से खरीदने जा सकते हैं। सुबह 9:30 बजे से 6 बजे तक ये सेल्स काउंटर मौजूद है नई दिल्ली में, बेंगलुरु, कोलकाता, अहमदाबाद और गुवाहाटी में। अगर आप इनका पीडीएफ वर्जन डाउनलोड करना चाहते हैं तो एनसीईआरटी, दीक्षा या ई पाठशाला की वेबसाइट या उसके मोबाइल एप्लीकेशन से आप ये डाउनलोड भी कर सकते हैं, जिन भी, अ, कक्षा की आपको पाठ्यपुस्तकें चाहिए वो। और अगर आप इनका ऑर्डर प्लेस करना चाहें वेबसाइट के माध्यम से तो आप वो भी कर सकते हैं। N C E R T books dot N C E R T dot G O V dot I N है हमारी वेबसाइट। आप ऑर्डर प्लेस कीजिए, आपके घर बैठे-बैठे आप तक किताबें पहुंच जाएंगी, आपको कोई डिलीवरी चार्ज नहीं देना है। तो ये सारी जानकारी थी एनसीईआरटी की किताबों के बारे में। उम्मीद करते हैं आप जल्द ही इनका ऑर्डर ज़रूर प्लेस करेंगे। बेहद धन्यवाद आप सभी का एक बार फिर से। उम्मीद करते हैं आपका दिन शुभ हो। मैं हूं तन्वी खुराना, मुझे दीजिए इजाज़त। नमस्कार।